बड़े भी छोटों के नक्षे कदम पर World Championship of Legends के फाइनल में भारत ने पाकिसान को पांच विकेट से शिकास दे दी पाकिसान चैंपियंस की हार ने पी-20 वर्लक अप में भारत के हाथों हार के जखम ताजा कर दिये अफसोफ की बात है कि वो प्लेयर जो अभी फस्कलास करक्ट खेलने हैं और इंटरनेशनल करक्ट खेलने हैं इंडिया की स्टीम में कोई भी मेरे खाले फस्कलास करक्ट खेलने हैं और इतनी बड़ी टीम जिसमें पांच लड़के फस्कलास करक्ट खेलने हैं पाकिसान की दर्व से और वो सिर्व 156 बना सकी ती-20 वर्ड कप हो एश्या कप हो चैंपियन ट्रोफी हो या फिर लेजें लीग हो इंडिया हमेशा पाकिस्तान को धोकर रख देता है मुझे कोई बंदा जो क्रिक्ट को थोड़ा सा भी जानते है वह आंखे बंद करके कहेगा कि पाकिस्तान की टीम ऑन पेपर बहुत तगले टीम है इंटरनेशन तो इसलिए कि मलिक ने अभी रिटार्मेंट नहीं लिए शरजील ने नहीं लिए तोय मत्सूद ने नहीं लिए आमरी आमीर ने नहीं लिए बड़ा दुख हो रहा है जी हमारी तो जो सो कहते हैं किसमत ही खराब है कि हमें ये टीम मिल गी स्क्रिंग से उमीदे लगाने पड़ गई है हिंदोस्तान के चैंपेंज ने भाई ब आज ने क्याप्टिंस ही करी है ना दो रहन चाहिए छे बॉलों में और इतनी बड़ी टीम जिसमें पांच लड़के फस्क्लास क्रिक्टर खेलने हैं पाकिसांग की तरह से और वो सिर्वे 856 बना सकी है अफसोफ की बात है कि वो प्लेयर जो अभी फस्क्लास क्रिक्टर ख इंटरनेशनल तो इसलिए कि शुर्व मलिक ने अभी रिटार्मेंट नहीं लिये शरजील ने नहीं लिये तोएब मसूद ने नहीं लिये आमरी आमीन नहीं लिये बड़ा दुख हो रहा है जी कहां से शुरू करूं कहां पर खतम करूं लेकिन यहां पर जो यो राज ने क् वो टॉक क्लास करिए वो मैं इस तरह आपको बताता हूं एक और में आट तन दी है हर बज़ी ने बज़ी ने उसके बार उसमें दूसरा ओवर नहीं किरा उसको पता था कि शुवेब मलिक खेला है शुवेब मलिक ने च्टकर भी लगाया था उसमें लेगा यह इस प्रिजस क बारह रण दीके उसने जो डंडा उड़ाया ना यूनुस का बॉल अंदल लाया कराची टेसमेंच में जिससरा है टिक करी दी ना यूनुस मिरे खाले बोल्ड हुआ था हूं यूनुस बोल्ड हुआ था या LBW हुआ था मिरे खाले बोल्ड हुआ था यह मारा और यह जीत क बड़ी टीम को हराया हलांके राउंड के मैच में वो पक्षन से हारा था ब्रेकिंग न्यूज है बहुत बड़ी टीम को हराया और जितने भी प्लेयर्ज हैं इंडिया के वो लाज़ भी बात है उन्हें हमारी तरफ से मुवारिक बात उन्होंने इस बंदे को सब्सक्रादा गलत साबित करा इतनी बड़ी टीम होने के बाद आप हार रहें तकलीम दे बात है यह तो अरा हम आप से जीतते हैं आप देखें यो देखके मज़ा आ रहा था लेकिन एक चीज ती जो क्राउड वहाँ बैठा वाता था ना सौरो जंटलमेन कितनी मुपबस से सब बैठे वे थे आप अपने मुल्क और रिप्रिजेट करें से देखा ना किस तरीके से यूसफ पढ़ान इंडिया का जंडा लेकर आया है यह क प्लेयर्स भी और रेसे दुनिया से बेतर है हमारे यह यंग ब्लेयर्स हें उनकी निजबत हमारे बोलर्स ने के ब्लेयर्सी निसबत यंग बलर्स being और वो देखो तरह कैसे जीद गे उनके अन्फिट प्लेयर्स में हमारे प्लेयर्स के मूँ के ओपर ना मैं क्या बोलू इनको इन्होंने डेडिकेशन दिखाए नहीं और कैसे हसरा वो वहाब रियाजना हो तो सीधे मैश में दो तो वाइडे भीग रहे बोल करनी है इतनी लंबी डिसकेशन कहएड है वाइड करने के लिए डिसकेशन कहएड है वो शरजील खान सही माइनों में अब पता चला शरजील खान पाकिसानी टीम के अंदर क्यों नहीं है यहीं वजाय थी एक में चले बाकियों में फ्लोव हुए वो बंदा पूछे 40-40 म जर्दाण का सीवाष्ण करीटर की इपांडरी इन्के अंदर इसे बाउंडरी नी लग औरी थी ओपथान को देखो यूसर पंधान का देखो तरीके से चक्कर मारियना कहां यूंसी किड़ क्लिकेड खेल रहा था वह तो अपने घर्चा हवाथा घर से वो आया और उसने क्या मैच करवाया है लगातार पिछले तीन मैचे से उसने पचास मारी है बारत को जिदवाने के अंदर यूसप पढ़ान का रोल बहुत इंपोर्टन्ट है इंडिया फाइनल में न होता है लेकि उसने फाइनल के अंदर पुंचाया कुछ सीखो और यह श्वेव मली यह इसने पाकिसानी टीम में आके खेलना है इस टीम में तो परफॉर्मस होनी अपनी तरफ से हाइस रंस्कॉर बने हुए जनाब हाइस रंस्कॉरर है कौन श्वेव मली की स्टूर्णा मिन के और फाइनल के अंदर आके कैसे जिसों कहते है न ऐसे लगजा इतना मैं एकसाइड़ था कि आज तो कहते है न वह जो 121 हम से चेज नहीं हुआ था आज हम जिसों कहते हैं यह मैं जीत के बारत को थोड़ा हमें भी खुशी का मोका मिलेगा हम भी मदा उड़ाएंगे हम इनका मदा उड़ाएंगे कि इनसे नीच यह लोग जीश सकते हमसे के हमारी टीम वह ली इछ नीथी कि यह टीम हमारी अच्छी एंदेजी जीट के दिखाओ इन्होंने तो इंबैर्स करके रख दिया इतना इंबैर्स करके रख आ कि मैं आपको लवजों में ब्यान नहीं कर सकता मुझे तो अफसोसों रहा कि मैं इस टीम को सपोर्ट कर रहा इस स्ट्रीम को मैं सपोर्ड कर रहा था कि डेडिकेशन देखो ना उनके उनके नाम में उनको ताकत मिलती है इंडिया के नाम के साथ जिसको कहते हैं जीद लिख दी गई हुई है